जय हिंद दोस्तों, मैं गगनदीप आप सभी का स्वागत करता हूं proud group of NCC YouTube channel पर। और अगर आप NCC ए, बी या सी सर्टिफिकेट का एग्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम वे सभी क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं जो आपके NCC एग्जाम में पूछे जाते हैं। और आज की वीडियो का जो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर है वो ये है कि हवाई हमले से आप कैसे सुरक्षा करेंगे, what is your preparation from the air attack. तो हवाई हमले का अगर खतरा हो रहा है तो खतरा होने पर दो मिनट तक रुक रुक कर सायरन या सीटियां धीमे सुर में बजाना, और जब खतरा टल जाता है तो दो मिनट तक जोर जोर से सायरन और सीटियां बजाना, ये पहली बात होती है। हम बचाव किस तरीके से करेंगे, तो बचाव के लिए जहां पर हवाई हमले का सबसे ज़्यादा खतरा होता है वहां पर आठ फीट व चार फीट गहरा गड्ढा खोदें, ठीक है। तो एट बाई फोर का आप एक गहरा गड्ढा खोद सकते हैं। मकान के सबसे नीचे वाली मंजिल में किसी भीतरी कमरे को शरण स्थल बना लें, यानी कि मकान के जो सबसे नीचे वाली मंजिल है उसके भी जो सबसे भीतर वाला कमरा होता है उसको आप शरण का स्थल बना लें, यानी कि उसमें आप ठहर जाएं। दरवाजे और खिड़कियां बंद रखें और कांच के ऊपर पेपर या कागज चिपका लें, उससे क्या होगा कि वो कांच टूटेगा नहीं जब भी साउंड होगा। और खाने पीने में प्रथम उपचार का सामान इकट्ठा करके रखें, और खाने यानी कि जो भी बेसिक नेसेसिटी की चीज़ें होती है, यानी कि खाने पीने की चीज़ें और फर्स्ट एड की जो चीज़ होती है उसको आपको इकट्ठा करके रखना होता है। तो इस तरीके से हम हवाई हमले से हमारी क्या करते हैं, रक्षा करते हैं, उसके लिए क्या करते हैं, प्रिपरेशन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि समाज सेवा से कैडेट को क्या लाभ है। समाज सेवा से कैडेट को क्या लाभ है, ये हमने क्वेश्चन यहाँ पर देखा और इसका आंसर इस तरीके से है कि कैडेट के हृदय में परोपकार, त्याग, उदारता, दया, उज्जवल भावनाओं का विकास होता है। देखो, आपको पता है कि जब भी हम कोई समाज सेवा करते हैं या हम ब्लड डोनेट करते हैं, हम कोई साफ सफाई का कार्य करते हैं, स्वच्छता से रिलेटेड कार्य करते हैं, हम लोगों को बीमारियों के प्रति जागरूक करते हैं, लोगों को पानी बचाने के प्रति जागरूक करते हैं, तो इससे क्या होता है, हमारे दिल को अच्छा लगता है, हमें परोपकार की भावना बनती है, हमें त्याग की भावना पैदा होती है, हमें उदारता आती है, हमें उज्जवल भावनाओं का विकास होता है। तो इससे कैडेट्स को यही फायदा होता है। कैडेट्स का जो नैतिक स्तर होता है, भ्रातृत्व की भावना यानी कि लोगों से मिलजुल कर रहना, और जो नेतृत्व के गुण होते हैं उनका विकास होता है। तो ये सभी बेनिफिट्स होते हैं हमको सामाजिक सेवा करने से, सोशल सर्विसेज करने से। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन ज़्यादा मार्क्स का आता है तो आप इसे पॉइंट में भी बना के लिख सकते हैं कि कैडेटों के हृदय में परोपकार की भावना उत्पन्न होती है, उनके दिल में त्याग की भावना उत्पन्न होती है, कैडेटों में उदारता की भावना उत्पन्न होती है, उनमें नेतृत्व के गुणों का विकास होता है, उनमें नैतिक स्तर को बढ़ावा मिलता है। तो इस तरीके से आप अलग-अलग पॉइंट बना के इस क्वेश्चन को लिख सकते हैं जिससे आपको अच्छे मार्क्स मिल सके आपके एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि how NCC cadets can help in pulse polio programme launched by the nation, कि जो हमारे देश का पल्स पोलियो प्रोग्राम है जिसमें हमको पोलियो को हराना है, तो उसके अंदर NCC के कैडेट किस तरीके से हेल्प कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो पल्स पोलियो प्रोग्राम में NCC कैडेट निम्न प्रकार से योगदान दे सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे है रैली निकालकर जनता में पोलियो के प्रति जनता में जागृति पैदा कर कर, यानी कि लोगों में अवेयरनेस लाके, लोगों को जागरूक करके इसके बारे में, यानी कि पोलियो को किस तरीके से रोका जा सकता है, पोलियो होने के क्या क्या नुकसान होते हैं, इससे हम कैसे बच सकते हैं, तो इन सभी बातों के बारे में लोगों को अवेयर करके हम NCC कैडेट अपना योगदान दे सकते हैं। पोलियो बूथ पे डॉक्टर की सहायता कर सकते हैं, पोलियो बूथ में आई हुई भीड़ को नियंत्रित करके, ठीक है, उनको मैनेज करके हम सहायता कर सकते हैं। मरीज बच्चों को नज़दीकी पोलियो बूथ पर ले जाकर दवाई पिलाकर और अशिक्षित लोगों को पोलियो के विषय के बारे में जानकारी देके, जो छोटे बच्चे हैं जिनको पोलियो की दवाई पिलानी है, घर घर जाकर सभी को अवेयर कर सकते हैं, उन्हें साथ ला सकते हैं। इस तरीके से हम पल्स पोलियो प्रोग्राम के अंदर जो हमारे देश के द्वारा लॉन्च किया गया है उसमें NCC कैडेट सहायता कर सकते हैं। तो ये जितने भी क्वेश्चन आज हम कर रहे हैं ये सोशल सर्विस से रिलेटेड है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एचआईवी से रिलेटेड आप क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर से जरूर पूछा जाता है और ये बात आपको यहाँ पे क्या करनी है भाई, ध्यान रखनी है। क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ। वो इंपॉर्टेंट बात ये है कि आप, अगर आप, अगर आप अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल पर ले जाना चाहते हैं, अगर आप अपनी तैयारी को बेहतर करना चाहते हैं, तो अगर हमारे पास ऐसा हो जाए कि NCC के क्विज हो हमारे पास, यानी कि NCC के ऑप्शन टाइप क्वेश्चन हो जिन्हें हम अटेम्प्ट कर पाएँ और जिससे हम देख सकें कि हमारे कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, कितने क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, तो उससे हमारी तैयारी क्या होगी और अच्छी हो पाएगी। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप Telegram पे जाएं, Telegram के ऊपर proud group of NCC जो अपने चैनल का नाम है, आप सभी को पता होगा, आपने Telegram पे जाना है, proud group of NCC search करना है और जब आप proud group of NCC search करेंगे तो क्या होगा, आपको एक Telegram का चैनल मिलेगा और वहां पर आपको डेली के डेली NCC के क्विज, NCC से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, क्वेश्चंस, ये सारी चीजें वहां पे आपको अवेलेबल होती रहेंगी रेगुलरली और आप अपनी तैयारियों को बेहतर कर सकते हैं और अपने एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि एचआईवी से बचाव के उपाय बताओ। तो एचआईवी से बचाव के उपाय तो पहली बात तो होती है कि जब भी हम संभोग करते हैं तो वो सेफ होना चाहिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है। और कंडोम का प्रयोग हम कर सकते हैं। इस्तेमाल की हुई सुई का इस्तेमाल कभी भी ना करें, क्योंकि आपको पता है कि अगर किसी व्यक्ति को एचआईवी है, उसको अगर वही सुई प्रयोग की गई है और किसी व्यक्ति जो स्वस्थ है उसको अगर सेम सुई का प्रयोग किया जाता है तो उसको भी एचआईवी होने का खतरा रहता है। एड्स से पीड़ित स्त्री को गर्भवती न होने देना, मतलब क्या है कि अगर किसी स्त्री को एड्स है, अगर वो किसी बच्चे को जन्म देगी तो डेफिनेटली वो बीमारी जो होती है उसमें ट्रांसफर हो जाती है। तो ये कोशिश रहे कि वो गर्भवती ना हो, वो किसी बच्चे को जन्म ना दे। और रक्त लेने से पहले रक्त की जांच करवाना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब भी हम रक्त लेते हैं, ऐसी कोई इमरजेंसी अगर होती है तो पहले ब्लड को अच्छे से टेस्ट करवा लिया जाए कि वो जो ब्लड है उसके अंदर कोई भी ऐसी बीमारी ना हो ताकि वो हमारे शरीर को न लग सके। तो ये एचआईवी से बचाव के उपाय होते हैं जो आपको ध्यान रखने हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामाजिक सेवा का उद्देश्य क्या होता है, कि सामाजिक सेवा करी ही क्यों जाती है। तो सामाजिक सेवा का उद्देश्य है, यहाँ पर हम NCC के रिस्पेक्टिव में पूछ रहे हैं कि NCC कैडेट जब बात करते हैं कि समाज सेवा करते हैं तो उसका क्या उद्देश्य होता है। तो कैडेट्स में निस्वार्थ भाव से रचनात्मक कार्यों के प्रति रुचि उत्पन्न करना। जब कैडेट्स जाके इंपॉर्टेंट चीज़ें करते हैं समाज सेवा से रिलेटेड, जैसे कि ब्लड डोनेट करते हैं, स्वच्छता से रिलेटेड कार्यक्रमों में भाग लेते हैं, कोई आपदा आती है जब सहायता करते हैं, इसके अलावा और जो उनसे एचआईवी से रिलेटेड लोगों को अवेयर करते हैं, अवेयरनेस फैलाते हैं। तो इनसे क्या होता है कि उनमें एक निस्वार्थ भाव से रचनात्मक क्रिएटिव कार्य करने की जो रुचि होती है वो उत्पन्न होती है, परस्पर सहयोग की भावना बढ़ती है। अब कोई अकेला कैडेट तो जाएगा नहीं, पूरी की पूरी टीम जाएगी, वे साथ में मिलकर कार्य करेंगे तो उनमें भ्रातृत्व का भाव यानी कि फ्रेंडशिप होगी, उनमें उनमें प्यार से काम करने का जज्बा बढ़ेगा, टीम में कैसे काम करते हैं ये जज्बा आएगा उनके अंदर। अब जब टीम में काम कर रहे होंगे तो उनका कोई लीडर भी होगा या फिर कोई लीडर बनेगा तो उससे नेतृत्व के गुणों का भी विकास होगा। श्रम की प्रतिष्ठा, यहाँ पे ये वाला श्रम है, श्रम की प्रतिष्ठा मतलब क्या कि उनको पता लगेगा कि मेहनत की क्या इज्जत होती है। कैडेट्स में सहवर्क की भावना, सहवर्क की भावना मतलब साथ में कार्य करने की भावना और संगठित कार्य से नेतृत्व पैदा करना। तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, सोशल सर्विस के क्या होते हैं, उद्देश्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है फुल फॉर्म से रिलेटेड, और मैं आपको बता रहा हूं कि फुल फॉर्म से रिलेटेड आपके हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं और ये वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। फुल फॉर्म से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फुल फॉर्म जिस तरीके से एड्स की फुल फॉर्म होगी, एसएलआर की फुल फॉर्म होगी, एलएमजी की फुल फॉर्म होगी, एचआईवी की फुल फॉर्म होगी, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको यहाँ पे बताऊं इस क्वेश्चन को समझने से पहले, वो बात ये है कि जब भी हमारा NCC का एग्जाम होता है तो हमको लेनी होती है एग्जाम में ए ग्रेड। ए ग्रेड लेने के लिए हमको पढ़ना पड़ेगा, बहुत सारा पढ़ना पड़ेगा। उसके लिए हम हैंडबुक उठाएंगे पूरी की पूरी, लेकिन हैंडबुक के अंदर बहुत सारा मटेरियल दिया होता है। जब हमारे दिमाग में चीज़ें आती हैं कि काश हमारे पास NCC के नोट्स होते जिनके अंदर सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते, तो हमको कम पढ़ना पड़े, यानी कि कम मेहनत में हम अच्छा स्कोर कर पाए। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए NCC नोट्स इन हिंदी के नाम से एक pdf तैयार की गई है जिसके अंदर सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सोल्व कराया गया है, उसके अंदर सारी की सारी फुल फॉर्म्स को इकट्ठा लिखा गया है, इंपॉर्टेंट डेज जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं वे उसके अंदर डाले गए हैं। इसके अलावा वहां पे वन लाइनर क्वेश्चन है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, फिल इन दी ब्लैंक्स है जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ट्रू फॉल्स भी उसमें दिए गए हैं। यानी कि जो जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और जो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं वे उसमें डाले गए हैं। और अगर आप अपनी तैयारी को बेहतर करना चाहते हैं, कम समय में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, तो आप उस pdf को खरीद सकते हैं। WhatsApp का जो नंबर है और WhatsApp का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे मैसेज करके आप pdf को ले सकते हैं। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं और क्वेश्चन में सबसे पहली जो फुल फॉर्म पूछी गई है वो एड्स की फुल फॉर्म पूछी गई है। और एड्स की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है acquired immuno deficiency syndrome. Very important है, आपको पता होनी चाहिए। साथ में मैं आपको बता दूं कि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है कि एड्स डे कब मनाया जाता है।
एड्स डे कब मनाया जाता है? तो एड्स डे मनाया जाता है भाई एक दिसंबर को, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि एचआईवी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो एचआईवी की फुल फॉर्म होती है ह्यूमन इम्यूनो वायरस, ठीक है, ह्यूमन इम्यूनो वायरस या ह्यूमन इम्यूनो वायरस, ये इसकी एचआईवी की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट है यहाँ पे एनजीओ, एनजीओ की फुल फॉर्म होती है नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन या नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। डीआरडीओ आपको पता होना चाहिए, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी ये आपको पता होना चाहिए। तो डीआरडीओ की फुल फॉर्म होती है defence research and development organisation और सीएमजी की फुल फॉर्म होती है कार्बाइन मशीन गन। अगर आपको पता है तो आपको ये बताना है कि एसएलआर की फुल फॉर्म क्या होती है और एलएमजी की फुल फॉर्म क्या होती है और एमएमजी की फुल फॉर्म क्या होती है। ये तीन फुल फॉर्म आपको कमेंट बॉक्स में बतानी है जो कि आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ये जो वीडियोज है इनकी एक सीरीज है, इसकी जो प्लेलिस्ट मैंने बनाई है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप सारी वीडियोज को इकट्ठा देख सकते हैं जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके। इस तरह की और वीडियोज के लिए जुड़े रहिए proud group of NCC YouTube channel के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.